साथियों मैं जॉक्टर रिचावाशने संभफ नेचर क्यूर हॉस्पिटिल से साथियों आज कर जो हमारा टॉपिक है वो है अमर्जनसी पॉइंट्स जी हां साथियों हम बात करते हैं बेहोश को होश में लाने का पॉइंट यानि कभी भी कोई भी बेहोश हो सकता है हम जनरली पानी की छीटे डाल देते हैं उसके उपर यह ज़िदी कभी पानी भी अवलेबल ना हो तो ऐसे केस में हम क्या करें एक बहुत अच्छा एमर्जनसी पॉइंट्स है बेहोश होए विक्ति को होश में लाने का वो है पॉइंट नाक के नीचे देखिए बिल्कुल जो नाक की जो टिप है इसके नीचे ये पॉइंट है लिप्स के उपर और नाक के नीचे आप इस जगा पर कसकर प्रिशर देंगे जब आप कसकर स्टिमूलेट करेंगे इस वहारों में है देखे वह डाइग्राम में दिखा रहे हूं इस पॉइंट का नाम है के वन आप इस पॉइंट को इस्टी मुलेट करेंगे तो जो व्यक्ति वहोश है वहोश में आ जाएगा तो टो टू पॉइंट्स है वहोश वाले व्यक्ति को होश में लाने के लिए माक्सि भूजन कर रहे हैं जनरली कहा जाता है कि भोजन करना चाहिए शांत मन से मतला भे कि बहुत जदा बात करते वे भोजन नहीं करना चाहिए कि जनरली होता क्या है कि जब हम बात करते हुए खाना खाएंगे तो अक्सर जो बोजन का कण है वो हमारी श्वासनली जिसे हम सास ले रहे हैं उसमें चला जाता है अब जब श्वासनली में अनकड चला गया तो क्या होगा हमें तेजी से धसका आएगा हम सास नहीं ले पाएंगे क्योंकि कड़ फसा है और तेजी से धसका आएगा वो धसका इतना ज़ादा होता है कि व्यक्ति रिसेर्चिस बता रही है कि हजार दो हजार में से किसी एक की ज जा सकती है क्योंकि उसमें आप सांस नहीं ले रहे होते हो यदि वो अंकड़ बढ़ा है और आपने सांस नहीं ले पाई तो जाएगी लेकिन हम पीट कपता पाते हैं बहुत कुछ करते हैं उसके लिए एक बहुत अच्छा एमर्जनसी पॉइंट आएंगे स्मॉल फिंगर स्मॉल फिंगर की जो टिप है टिप ओफ दस्मॉल फिंगर नेल के तरफ की आप कस कर स्मॉल फिंगर को कस कर ट्विस्ट करना है आप लेफ्ट साइड की भी राइट साइड की भी कर सकते हैं आप कस कर जब स्मॉल फिंगर को करेंगे तो देखेगा कि जो अन्न का कड़ श्वास नली में चला गया था वो निकल जाएगा और नॉर्मल विधिंग हो जाएगी व्यक्ति की और ठीक से फिर से सास देने लग जाएगा यह बहुत अच्छा महीन महीन कीड़े हैं वो हमारे कान में चले जाते हैं अब क्या करें दिक्कत तो है पानी भी कान में चला गया कोई कीड़ा चला गया तो दिक्कत के बाद तो है यह कि कानों में वह चिस चलीगी तो मनी अनिजिनस रहेगा हमें अब कैसे निकाले जो पानी चला गया है उसको क कान के तरफ आए लेफ्ट साइड में गया है तो जो यह पॉंट है इसको आप तसकर दबाएंगे और थोड़ा सा ठिर्चा कर लेंगे अपने कान को ताकि जो पानी गया हुआ है पानी बाहर आजाएगा यह केडा गया हूआ कीडा बाहर आजाएगा दुगां दी राइट करेंगे और जो भी हमारा कीड़ा गया है या पानी गया हुआ है वो पूरा का पूरा हमारा निकल जाएगा तो है ना इमर्जेंसी पॉइंट इसके अलबा साथियों एक पॉइंट है इदी बाइदी वे एंजाइना की बात नहीं कर रहे हूं हार्ट फेलियर की बात कर रहे आसे में आपको क्या करना है जो स्मॉल टिप है स्मॉल फिंगर की जो टिप है इसको आपको कस की जितना भी आप कसके दबा सकते हैं दातों से इसको कसके दबा दीजिए बिल्कुल आसे निशान बन जाए बिल्कुल चिंता मत करी आप किसी की जंदीगी बचा रहे हैं ये स आता जिन्दिगी ही बचा लेंगे आप किसी की तो मैं बता रहे हूं लेफ्ट शाइट का करेंगे तो ज्यादा बैनिफिश्यों होगा लेफ्ट या राइट मैं से लिक्रियां लेफ्ट का करें और कसकर दबा दें मरीज का जिसको आपको लगता है यह चीज़ हुई है कसकर बहुत कसके दबाएं तो देखे का व्यक्ति होश में आ जाएगा इसके अलावा कोई आपके सामने किसी को पारलिसिस का अटैक बढ़ रहा हो अब क्या करें ऐसी कंडिशन में आप ऐसे फस्टिट क्या कर सकते हैं वो यह कि जितने भी हमारे टिप्स हैं दसो हाथों के इसके टिप यह हुई स्मॉल फिंगर इसके टिप यह हुई ऐसे ही सभी सारी दसों उंगलियां हातों की दसों पैरों की सबके टिप्स को कसकर स्टिमूलेट करना है सब उंगलियों को कसकर जब आप क्विस्ट करेंगे कसकर दबाएंगे तो देखेगा कि जो व्यक्ति को प एमरजनसी से रिलेटेट थी मुझे लगा कि एक वीडियो बनाओं मैंने अलग लग भी वीडियो बनाई हुई है लेकिन मुझे लगा कि मैं एक वीडियो में काफी चीज़े दूँ ये पार्ट वन बनाया है अब पार्ट टू लेकर भी बहुत जल्दी ही आऊंगी इसमें औ अपनी ज़्यादा आप शेयर करेंगे तो आप मददी दूसरों की कर रहे हैं क्योंकि कभी कुभी एमरजनसी में आजब फॉस्टिड ये बहुत सरी चीज़े काम आ जाएंगी किसी की जन्दीगी बत सकती है तो जरूर मदद करें